नमस्कार दोस्तों, Trade Electrician यूट्यूब CHANNEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम सुभाष हांसदा। आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे Electrician theory का ITI 1st year NIMI question set को या मॉडल नंबर 8 से। और आज का टॉपिक है हमारा wiring अभ्यास। दोस्तों पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं और pdf आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन, कंडक्ट पाइप कैसे निर्दिष्ट किए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बाह्य व्यास मिलीमीटर में। अगला क्वेश्चन, पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज के लिए फ्यूजिंग फैक्टर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1.4। अगला क्वेश्चन, पेंडेंट होल्डर संयोजन के लिए अंडरराइटर की गांठ का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सामान के टर्मिनलों, टर्मिनलों से तनाव कम कर। अगला क्वेश्चन, फ्यूज कौन से प्रकार का है? ये जो फ्यूज है ये कौन से प्रकार का है? तो इसका सही आंसर है option number B, high rupturing क्षमता फ्यूज। अगला क्वेश्चन, विद्युत सामग्री का नाम क्या है? इस सामग्री का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है option number B, addition screw प्रकार होल्डर। अगला क्वेश्चन, wiring परिपथ में प्रयुक्त प्रतीक का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्लग और सॉकेट। अगला क्वेश्चन, एल श्रेणी एमसीबी के द्वारा किस प्रकार के भार को सुरक्षित किया जाता है? तो इसका सही आंसर है option number B, geyser. MCB का फुल फॉर्म क्या है? Miniature circuit breaker. अगला क्वेश्चन, किस प्रकार का स्विच सर्किट में उपयोग करते हैं? ये जो सर्किट दिया गया है इसमें किस प्रकार का स्विच का उपयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दो वे स्विच। ये फिगर में दिया गया है, इस तरह का होता है टू वे स्विच। अगला क्वेश्चन, कम धारा रेटेड के बल को उच्च धारा भार में जोड़ने पर क्या प्रभाव होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गर्मी के कारण केबल खराब। अगला क्वेश्चन, कंडक्ट सामग्री का क्या नाम है? ये जो कंडक्ट सामग्री दिया हुआ है इसका क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निरीक्षण बैंड। अगला क्वेश्चन, मध्यवर्ती स्विच के साथ कितने टू वे स्विच एक लैंप को तीन अलग अलग स्थानों से नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दो। अगला क्वेश्चन, कंसील्ड वायरिंग का क्या फायदा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नमी से सुरक्षा। अगला क्वेश्चन, आरेख का क्या नाम है? ये तो डायग्राम दिया हुआ है, इस डायग्राम का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, परिपथ आरेख। अगला क्वेश्चन, एचआरसी फ्यूज हेतु फ्यूजिंग गुणांक क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1.1। एचआरसी का फुल फॉर्म क्या है? High rupturing capacity fuse. अगला क्वेश्चन, किस प्रकार के रिले को एसी और डीसी दोनों में संचालित किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आवेग रिले। ये जो दिख रहा है ये रिले है, आवेग रिले। अगला क्वेश्चन, विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सामग्री का क्या नाम है? ये जो सामग्री दिया हुआ इसका क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सीधे प्रवेश के साथ लौह संयोजक। अगला क्वेश्चन, सामग्री प्रतीक का क्या नाम है? ये जो सामग्री सिंबल दिया हुआ है इसका क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बहुस्थित एकल ध्रुव स्विच। अगला क्वेश्चन, घरेलू तारों में लचीली तारों का क्या उद्देश्य है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ट्रांसपोर्टेबल उपकरण कनेक्शन। अगला क्वेश्चन, किस परिपथ भंजक का उपयोग 100 एम्पियर धारा रेटिंग से ऊपर किया जाता है? तो इसका सही आंसर है option number C, moulded case circuit breaker. अगला क्वेश्चन, तांबे के फ्यूज तार पर टीन कोटिंग का क्या उद्देश्य है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तांबे के तार का ऑक्सीकरण रोकना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार कुचालित चालकों के समूह का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, क्वाड। अगला क्वेश्चन, चार लैंप को नियंत्रित करने के लिए गोदाम वायरिंग सर्किट में कितने दो तरह के स्विच आवश्यक हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी तीन। अगला क्वेश्चन, बहुमंजिला इमारत के लिए तारों की ट्री प्रणाली सबसे उपयुक्त क्यों है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कई फ्यूज के साथ दोष ढूंढने में सरलता। अगला क्वेश्चन, सीलिंग में स्क्रू का छेद भरने हेतु भराव पदार्थ के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नायलॉन का। अगला क्वेश्चन, यह प्रतीक क्या दर्शाता है? ये जो फिगर दिया हुआ है सिंबल, ये क्या दर्शाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, छत का पंखा। अगला क्वेश्चन, रिले का नाम क्या है? ये जो रिले दिया हुआ है इसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है option number B, dry reed relay. अगला क्वेश्चन, आरेख का क्या नाम है? ये जो डायग्राम दिया हुआ है इसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, स्थापना योजना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आईसीडीपी मुख्य स्विच का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एकल फेज घरेलू स्थापना। आईसीडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Iron clad double pole. अगला क्वेश्चन, कौन सी विद्युत सामग्री सामानों के सामान्य वर्गीकरण से संबंधित है? ये जो फिगर दिया हुआ है इसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है option number B, ceiling rose. अगला क्वेश्चन, डीसी श्रृंखला एमसीबी का अनुप्रयोग कौन सा है? तो इसका सही आंसर है option number C, locomotive. MCB का फुल फॉर्म क्या है? एमसीबी का मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दोष में सर्किट को बाधित करने के लिए फ्यूज द्वारा लिया गया समय क्या है? तो इसका सही आंसर है option number C, cut off गुणांक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायरिंग का ट्री सिस्टम किस स्थान पर सबसे उपयुक्त है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बहुमंजिला भवन पर। अगला क्वेश्चन, सुरक्षित ठंडा मोड़ने के लिए पीवीसी नली का अधिकतम आकार क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 25 mm। अगला क्वेश्चन, होम थिएटर वायरिंग और पावर वायरिंग के लिए अलग वायरिंग की सिफारिश क्यों की जाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिजली के व्यक्तिकरण से बचे। अगला क्वेश्चन, प्रकाशीय परिपथ का क्या नाम है? ये जो फिगर दिया हुआ है इस परिपथ का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गोदाम प्रकाश वायरिंग। अगला क्वेश्चन, कंडक्ट को मोड़ने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? कंडक्ट पाइप को मोड़ने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है हिकी। ये जो फिगर में दिया गया है इसी को बोलता है हिक्की। अगला क्वेश्चन, एमसीबी का विस्तार क्या है? फुल फॉर्म क्या है एमसीबी का? तो इसका सही आंसर है option number B, miniature circuit breaker. अगला क्वेश्चन, ईएलसीबी का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आवेश धारा को देखना। ईएलसीबी का फुल फॉर्म क्या है? अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। ये जो फिगर दिया हुआ है यही है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर का। अगला क्वेश्चन, अलग बिजली आपूर्ति में प्रदान किए गए फ्यूज कट का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यह सुनिश्चित करने के लिए कि लाइन अतिभार नहीं है। अगला क्वेश्चन, डाई स्टॉक सेट का क्या उपयोग है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बेलनाकार पाइप पर वाह थ्रेड काटना। ये जो फिगर दिया गया है यही है डाई स्टॉक। अगला क्वेश्चन, वायरिंग इंस्टॉलेशन में परिपथ आरेख का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, किसी विशिष्ट कार्य के लिए सर्किट का योजनाबद्ध कनेक्शन दिखाने के लिए। अगला क्वेश्चन, एल श्रृंखला एमसीबी के साथ कौन से विद्युत उपकरण प्रदान किए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है option number A, general lighting. अगला क्वेश्चन, घरेलू वायरिंग इंस्टॉलेशन में लूपिंग बैग लूप इन विधि क्यों पसंद की जाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोई अलग से जोड़ों का उपयोग नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन, BIS के अनुसार कठोर कंडक्ट पर थ्रेड की लंबाई क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह एम एम से सत्ताईस एम एम। BIS का फुल फॉर्म क्या होता है? Bureau of Indian standards. अगला क्वेश्चन, गैस टाइट विस्फोटक स्थापना के लिए किस प्रकार का कंडक्ट का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कठोर इस्पात कंडक्ट। अगला क्वेश्चन, सर्किट ब्रेकर का कार्य क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, असामान्य स्थिति में स्वचालित रूप से तोड़ना। अगला क्वेश्चन, एमसीबी में द्विधात्विक पट्टी का क्या कार्य है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अतिभार से बचाना। अगला क्वेश्चन, अवशिष्ट धारा सर्किट ब्रेकर द्वारा क्या सुरक्षा प्रदान की जाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झटके से सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थायी प्रतिष्ठानों के लिए कौन सी वायरिंग उपयुक्त है? तो इसका सही आंसर है option number A, cleat wiring. अगला क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन है, वायरिंग के लूपिंग सिस्टम में फेस कंडक्टर को कहाँ लगाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सॉकेट संयोजन में।